आज जो पैरामीटर है उसके बारे में हम बात करेंगे CRP test, यानी कि सी रिएक्टिव प्रोटीन क्वांटिटेटिव एक टेस्ट होता है जिसका हम क्वालिटेटिव भी करते हैं और क्वांटिटेटिव भी करते हैं। तो इसमें हम जानेंगे क्वांटिटेटिव जिसमें रिजल्ट आता है। जैसे इस पेशेंट का जो रिजल्ट है आप देख रहे हो वह आया है कितना, थर्टीन पॉइंट नाइन थ्री। ये जो वैल्यू देख रहे हो आप ये thirteen point nine three value आया है, जबकि नॉर्मल रेंज होना चाहिए जीरो से लेकर टेन एम जी पर लीटर तक। अब ये जो टेस्ट होता है ये क्यों करवाया जाता है? जो CRP जो टेस्ट होता है यह एक्चुअली क्या करता है कि हमारे बॉडी के अंदर किसी तरह का कोई इन्फ्लामेशन अगर हुआ है तो उसको आइडेंटिफाई करने के लिए यह टेस्ट करवाया जाता है, ठीक। लेकिन जो CRP होता है यह बहुत ही ज़्यादा एक सेंसिटिव टेस्ट होता है। सेंसिटिव इन द सेंस कि जब भी आपके शरीर में किसी तरह का कोई भी इन्फ्लामेशन अगर होगा तो ये चार से छः घंटे के अंदर ही रिएक्ट करता है और आपके बॉडी में इसका जो लेवल होता है वो बढ़ना चालू हो जाता है। इसलिए हम इसको सेंसिटिव भी बोलते हैं कि काफ़ी ज़्यादा ये सेंसिटिव भी टेस्ट होता है, ठीक। अब ये जो टेस्ट होता है इस टेस्ट को हम मार्कर ऑफ इन्फ्लामेशन इन्फेक्शन के नाम से भी हम इसको जानते हैं। और इस टेस्ट को हम क्या करते हैं कि जब भी आप करवाते हो तो ये देखा जाता है कि आपके बॉडी के अंदर किसी तरह का कोई अर्थराइटिस तो नहीं है। उस कंडीशन में भी जो डॉक्टर होते हैं वो डॉक्टर रिकमेंड करते हैं कि आपको ये टेस्ट करवाना चाहिए। साथ ही साथ जो प्रेग्नेंट महिलाएं होती हैं उसमें भी ये टेस्ट करवाया जाता है। ऑटो इम्यून डिसीज अगर किसी व्यक्ति को हुआ है या किसी व्यक्ति को अगर बॉवल डिसीज हुआ है तो उस कंडीशन में भी डॉक्टर आपको CRP का जो टेस्ट होता है वह करवाने के लिए बोलते हैं। लेकिन जब इसकी रिजल्ट कोरिलेट करने की होती है तो जो ईएसआर का एक टेस्ट होता है, इरिथ्रोसाइट सेडिमेंटेशन रेट, इस टेस्ट से इसको कोरिलेट करते हैं और इसकी जो रिकवरी परसेंटेज होता है वह ईएसआर टेस्ट से पहले रिकवर हो जाता है। लेकिन अगर इसका जो लेवल होता है ना वो ईएसआर से जल्दी बढ़ता है। यानी कि आप अगर CRP का टेस्ट करवा रहे हो तो साथ-साथ में आप ईएसआर का भी टेस्ट करवा लो। अगर दोनों का दोनों रिजल्ट अगर एक साथ बढ़ा हुआ है तो हम मान लेते हैं कि यह किसी ना किसी तरह से आपको देख सकते हो कि इन्फ्लामेशन हुआ है किसी बीमारी का, जिसके वजह से इसका रेंज बढ़ा हुआ है। लेकिन जब ये कम होगा तो ईएसआर के रेंज से भी जल्दी ये कम होकर नॉर्मल में आ जाता है। तो कभी भी आपको जो CRP का टेस्ट तो ईएसआर के साथ आपको करवा के और कोरिलेट करना चाहिए कि आपके शरीर में जो प्रोटीन ये बढ़ा हुआ है, सी रिएक्टिव प्रोटीन, वह किस इन्फ्लेमेशन की वजह से बढ़ा हुआ है। ये एक आइडेंटिफाई हो जाएगा। लेकिन CRP के टेस्ट से आप ये कंफर्म नहीं कर सकते कि आपको अर्थराइटिस की वजह से ये बढ़ा हुआ है, बॉल डिसीज की वजह से बढ़ा हुआ है, ऑटो इम्यून डिसीज की वजह से बढ़ा हुआ है, या पेल्विक इन्फ्लामेशन की वजह से बढ़ा हुआ है, या कहीं पे टिश्यू इंजरी अगर हुआ है तो वहाँ से बढ़ा हुआ है, या कोई इन्फेक्शन है। ये कंफर्म नहीं बताता कि किस बीमारी की वजह से बढ़ा हुआ है, लेकिन इतना ज़रूर कंफर्म होता है कि आपको किसी न किसी डिसीज़ का इन्फ्लामेशन हुआ है जिसके वजह से यह रेंज बढ़ा हुआ है। तो फिर डॉक्टर उस आधार पर आपका ट्रीटमेंट चालू करते हैं और फिर आपको बीमारियों से निजात दिलाते हैं। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आया होगा तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर देना। मिलते हैं फिर एक नए वीडियो में।